नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेगे कि आपने बहुत सारी वीडियो ऐसी देखी होंगी कि वो लोग चुटकी बजाते ही अपनी बैकगराउंड को चेंज कर देते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यह सब कैसे होता है चुटकी बजाते ही आप अपनी background को कैसे change कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अभी चुटकी बजाई और यहाँ पर मेरी background change हो गई है अगर मैं दुबारा चुटकी बजाता हूं तो फिर से मेरी background change हो जाती है तो यह सब बहुत ही आसान है आप लोग सोचते होंगे कि और बहुत बड़ा काम है लेकि नहीं यह है चुटकी बजाती ही हो जाता है बहुत ही simple है जब आप देखोगे तो आप भी अपनी वीडियो में इस तरीके से अपनी background को change कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमको क्या चाहिए होगा दो तिन चेज़े चाहिए होगी सबसे पहले हमको चाहिए होगी एक green screen यानि कि एक हरे रंका कोई भी आपको कपड़ा ले लेना है एक हरे रंका परदा आपको चाहिए जो कि आपके background में कुछ इस तरीके से लगा रहे आप देख सकते हो मेरे पीछे यह बिल्कुल हरे रंका परदा इस समय लगा हुआ है दूसरी चीज आपको चाहिए एक software अग से आप कैसे अपनी background को change कर सकते हो तो आईए वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं कि हम यह सब कैसे करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले मैं open कर लेता हूँ Wondersayer Filmora इसी में मैं आपको edit करके दिखाऊँआ कि वही किस तरीकी से हम अपनी background को change कर सकते हैं तो यहाँ पर आ है इस वीडियो को खीच कर ले आना है timeline में timeline में लाने के बाद यह आप से कुछ पूछेगा कि वही आपको अपने project की setting है वो रखनी है या आपकी जो वीडियो है उसके हिसाप से रखना है तो मैं अपने project के हिसाप से रख लेता हूँ यह रख लिया है इस बटन पर जाएं हमको कुछ photos बगरा यहां से ले लेते हैं या कुछ video भी आप यहां पर ले सकते हो मैं आपको उधारन के तोर पर एक photo लगा कर दिखाते था हूँ यह मैंने कुछ photos अपनी background के लिए लिया है अब हमको क्या करना है यहां पर ध्यान आपको यह रखना है कि जो video 1 का option है आपको अपनी video दूसरे point पर रखनी है ठीक है यहां लिखा है ना video 2 जो video 1 है वहाँ पर हमको इन में से कोई भी एक photo लगा देना है जैसे माल लीजिए कि मैंने अपना यह photo लगा दिया ठीक अब हमको क्या करना है कि अभी हमारी video में जो background है फू सो नहीं हो रही है तो उसके लिए ह अपनी video को select कर लेंगे इस पर हमारी green screen लगी हुई है तो आपको क्या करना है कि आपके सामने हैं लिखा होगा green screen आप देख सकते हो यह लिखा है green screen इस पर जैसे हम click करेंगे तो हमारी background इस तरीके से remove हो जाएगी लेकिन अभी अच्छी तरीके से remove नहीं हुई है तो इसके लेना है और ड्रॉप लेने के बाद अपने जो आपके ग्रीन इसक्रीन है इस पर आपको किक कर देना है कहीं से भी तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारी बैगरॉंड रिमूब हो गई है सिर्फ एक क्लिक में अब आपको थोड़े से इसमें अज्जेस्टमेंट कर ल देना है और यहां कंट्रस्ट इसकी थोड़ी सी आपको बढ़ा देनी है यहां पर आपको बढ़ा देनी है यहां थोड़ी से आपको इसको इसकी बढ़ा देनी है और थोड़ी से आपको बढ़ा देनी है ब्राइटनेस आप देख सकते हो कि ब्राइटनेस हमारी बढ़ अनुपात नौ क्योंकि यूट्यूब की वीडियो होती है वो इसी अनुपात में चलती है ठीक है इस पर आपको किलिक कर देंगे अब आप देख सकते हैं अपने आप इसने ले लिया है इसको आप जैसे मर्जी वहाँ पर सैट करके कर दीजिए तो जो आपकी यो बैक्ग्रा अब माली जी हमको दूसरा अपना कोई लगानी है आप यहां से कोई और बैक्राउंड चेंज कर सकते यहां पर इसको लगाएंगे तो आपकी वीडियो की पीछे जो है बैक्राउंड अपने आप ही चेंज हो जाएगी यह देख सकते हैं लेकिन इसकी भी जो है जो रेशिय है इसका भी सही नहीं है तो आप इस पर क्लिक करेंगे पर जाएंगे और इसका रेशियो भी आप सोला नुपात नौपत कर देगे यहां पर जहां मर्जी आपको स्लेक्ट कर लेंगे यहां करके कर देंगे तो हमारी बैक्ग्राउंड बिल्कुल अच्छे से हो जाएगी द दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छे लगी है तो दोस्तों के साथ सेर करना बिल्कुल मत भूलिए मैं हूँ आपका दोस्त हिमांसु चौधरी फिर मिलूँगा किसी और वीडियो की साथ सब तक के लिए धन्यबाद कर दोस्तों किसी और वीडियो 2 naw ऐते हैंसुर सेर क्त derivative वेपकों येपका जगी वह सिम्मीद करता है सेर कि सेर किसी और व सबयों के सबार दोस्तों, सेर किसी और आते हैंस।